हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। देखिए दोस्तों, SSC GD 28 नवंबर को आज आपका कोई भी पेपर नहीं हुआ है। ये वीडियो मैं उन दोस्तों के लिए लेकर आया हूँ जिनका भी आने वाले दिनों में एसएससी जीडी का एग्जाम होगा। देखिए दोस्तों, अभी तक जितने भी जीडी के शिफ्टों में एग्जाम हुए हैं ना, उनमें बिल्कुल यही क्वेश्चन पूछे गए हैं, बिल्कुल ऐसे लेवल के। और इस वीडियो में वही क्वेश्चन करने वाले हैं जो आने वाले दिनों में एसएससी जीडी पेपर में आएंगे। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा जिन भी साथियों का आगे एग्जाम है, क्योंकि बिल्कुल यही क्वेश्चन आने वाले दिनों में जीडी में पूछा जाएगा। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है कि शेर शाह सूरी का मकबरा कहाँ पर स्थित है। बात करें शेर शाह सूरी के मकबरे की तो ये सासाराम बिहार में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोरफील्ड ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? ये आपका क्रिकेट खेल से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सत्रहवीं लोकसभा में भारत के वित्त मंत्री कौन है? देखिए बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन जीडी में आ रहे हैं। सत्रहवीं लोकसभा में भारत के वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई का जो स्थापना दिवस है ये 1 अप्रैल 1935 को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस समुद्र का नाम बताइए जो एशिया और अफ्रीका को आपस में अलग करता है। उस समुद्र का नाम है दोस्तों लाल सागर। लाल सागर जो है ना एशिया और अफ्रीका को अलग करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाते हैं? 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2019 में फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? ये माइकल मेयर को प्रदान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान में जो फाइनेंशियल इमरजेंसी है ना वो किस अनुच्छेद में उल्लेखित है? देखिए भारतीय संविधान में जो फाइनेंशियल इमरजेंसी है ये आर्टिकल 360 में जो है ना उल्लेखित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान दिवस कब मनाया जाता है? ये आपका 26 नवंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोहनजोदड़ो की जो खुदाई है वो किसने की थी? मोहनजोदड़ो की खुदाई राखल दास बनर्जी के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति पद के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? भारत के राष्ट्रपति पद के लिए न्यूनतम आयु 35 वर्ष होनी चाहिए। बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन अभी तक जीडी में आए हैं और ऐसे क्वेश्चन ही आने वाले दिनों में आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगा का उद्गम स्थल कौन सा है? गंगोत्री ग्लेशियर जो है ना ये गंगा का उद्गम स्थल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2018 के लिए दादा साहेब फाल्के अवार्ड किसे दिया गया? ये दिया गया अमिताभ बच्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुलिकट झील कहाँ पर है? देखिए आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की सीमा पर जो है ना पुलिकट झील स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खून का पीएच मान कितना होता है? खून का पीएच मान 7.4 होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिस्टल अवार्ड 2020 किसने जीता? क्रिस्टल अवार्ड 2020 दीपिका पादुकोण ने जीता है। हड़प नीति का जनक किसे मानते हैं? देखिए हड़प नीति का जनक जो है ना लॉर्ड डलहौजी को कहा जाता है। एक क्वेश्चन है कि छत्रपति शिवाजी टर्मिनल की स्थापना कब हुई थी? छत्रपति शिवाजी टर्मिनल की स्थापना मई अठारह में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत किस नेशनल पार्क से की गई थी? तो ये जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क से की गई थी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फटाफट से। अगला क्वेश्चन है कि कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन 1916 के अध्यक्ष कौन थे? कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन 1916 के अध्यक्ष थे अंबिका चरण मजूमदार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा में प्रश्नों की जो स्वीकार्यता का जो फैसला है ना वो कौन करता है? लोकसभा में प्रश्नों की स्वीकार्यता का फैसला लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? बीसीसीआई के चेयरमैन है सौरव गांगुली। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूटान का जो राष्ट्रीय खेल है ना वो कौन सा है? भूटान का राष्ट्रीय खेल है तीरंदाजी। नेक्स्ट क्वेश्चन, साइलेंट वैली भारत के किस राज्य में है? तो ये केरल राज्य में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्मार्ट सिटी इंडेक्स 2020 में भारतीय शहरों में शीर्ष स्थान किसका है? हैदराबाद का है। ऐसा एक क्वेश्चन जीडी में आया भी था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य विधानमंडल किस अनुच्छेद के अंतर्गत दिया गया है? राज्य विधानमंडल आर्टिकल 168 के अंतर्गत दिया गया है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मिस यूनिवर्स 2019 की विजेता कौन बनी है? मिस यूनिवर्स 2019 की विजेता हैं जोजीबिनी टुंजी। जोजीबिनी टुंजी जो है ना ये मिस यूनिवर्स 2019 की विजेता हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2020 में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार कितने व्यक्तियों को मिला है? 2020 में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार टोटल पाँच व्यक्तियों को दिया गया। और ध्यान रखिएगा, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर अब मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैदराबाद शहर किसके द्वारा स्थापित किया गया था? हैदराबाद शहर की बात करते हैं तो इसे स्थापित किया था मोहम्मद कुली कुतुब शाह के द्वारा हैदराबाद शहर स्थापित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल में ओजोन परत किस मंडल में स्थित होता है? वायुमंडल में ओजोन परत दोस्तों समताप मंडल में स्थित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा संसदीय समिति में राज्यसभा का कोई सदस्य नहीं होता? देखिए दोस्तों, जो संसदीय समिति, जो प्राकलन समिति होती है ना, प्राकलन समिति में राज्यसभा का कोई सदस्य नहीं होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांडला पोर्ट का नाम क्या है? कांडला पोर्ट का नाम है दीनदयाल उपाध्याय पोर्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोवा मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है? गोवा मुक्ति दिवस 19 दिसंबर 1961 को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टैचू ऑफ यूनिटी की ऊंचाई पूछी है। स्टैचू ऑफ यूनिटी की टोटल ऊंचाई है एक मीटर। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह की क्रांति के बाद बहादुर शाह जफर की मृत्यु किस स्थान पर हुई थी? रंगून जेल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाते हैं? 12 जनवरी को मनाया जाता है। बिहू लोक नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो ये आपका असम राज्य से संबंधित है। संविधान सभा में प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे भीमराव अंबेडकर जी। ठीक है दोस्तों, अब अपने हिंदी के क्वेश्चन करेंगे और बिल्कुल ऐसे हिंदी के क्वेश्चन जीडी में आ रहे हैं। भौरा का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? इसका होगा मिलिंद, मधुकर, मधुप, अली, भंवरा, भ्रमर। ये सभी क्या हैं? भौरा के पर्यायवाची हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पगड़ी उछालना मुहावरे का क्या अर्थ होता है? बेइज्जती करना या हंसी उड़ाना, दोनों ही सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये देखिए कर चुके हैं अपने, जो तीव्र चलता हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? जो तीव्र गति से चलता हो उसके लिए एक शब्द होगा शीघ्रगामी। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयोग का विलोम शब्द क्या होगा? वियोग हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृक्ष का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? पादप, तरु, पेड़, गाछ, विटप, ये सब क्या है? वृक्ष के पर्यायवाची हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो अभी अभी जन्मा हो उसके लिए एक शब्द क्या होता है? नवजात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वदा का विलोम क्या होगा? सर्वदा का विलोम होगा कभी कभी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊंट के मुंह में जीरा मुहावरा का अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है जरूरत से कम। देखिए सभी क्वेश्चन अपने कर चुके हैं। आज आपका कोई भी जीडी का एग्जाम नहीं था, ये वीडियो मैं उनके लिए लेकर आया था जिनका भी आगे एग्जाम है। देखिए यही क्वेश्चन आपके आने वाले दिनों में जीडी एग्जाम में पूछे जाएंगे। अगर आपको इन सभी क्वेश्चन का पीडीएफ फाइल दोस्तों डाउनलोड करना है तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और साथ में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।